The only American from our village by Arun Joshi. Hello everyone, welcome back. So आज का टॉपिक तो आप समझ गए होंगे, the only American from our village ये शॉर्ट स्टोरी है जिसको Arun Joshi ने लिखा है। Arun Joshi इंडियन राइटर थे। इनका बर्थ प्लेस वाराणसी था। ये हायर स्टडीज़ के लिए यूएस भी जाते हैं और इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला है इनकी एक फेमस नॉवल के लिए। और इनके जो नॉवल के कैरेक्टर्स होते थे वो इंग्लिश स्पीकिंग, अर्बन और डिस्टर्ब होते थे। थीम है शॉर्ट स्टोरी की pride, guilt, arrogance and materialism. Short story का बेस ये है कि डॉक्टर खन्ना एक साइंटिस्ट हैं जो अमेरिका में रहते हैं और पंद्रह साल बाद इंडिया वापस विजिट करने का प्लान करते हैं। ओके, तो कैरेक्टर्स हैं शॉर्ट स्टोरी के डॉक्टर खन्ना, उनकी वाइफ, उनके बेटे कुंदन लाल जो खन डॉक्टर खन्ना के फादर हैं, लेट फादर हैं, और राधे मोहन। ओके, तो समरी स्टार्ट करते हैं हम लोग शॉर्ट स्टोरी की। शॉर्ट स्टोरी में डॉक्टर खन्ना है जो बहुत बड़े फिजिसिस्ट हैं यूएस यूनिवर्सिटी में, और वो पंद्रह साल से ही अमेरिका में रहते हैं और जब से वो इंडिया छोड़ के गए हैं तब से उन्होंने कभी भी इंडिया विज़िट नहीं किया। तो वो अपनी वाइफ और अपने बेटों के साथ फोर वीक्स की ट्रिप प्लान करते हैं इंडिया के लिए। उनकी जो ट्रिप है वो बहुत अच्छी चल रही है। उनको काउंसिल ऑफ साइंटिफिक रिसर्च के ऑफिशियल्स उनको रिसीव करने आते हैं और उनका बड़ा ही अच्छा वेलकम हो रहा है, उनका बहुत ही आओ भगत हो रहा है। बहुत लोग खुश हैं, गांव वाले बहुत खुश हैं उनके आने से। क्यों? क्योंकि पंद्रह साल बाद कोई आ रहा है अमेरिका से उनके लोगों में से, तो लोग बहुत खुश हैं। और डॉक्टर खन्ना प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को भी विज़िट करते हैं और उनको बड़ी बड़ी जॉब ऑफर्स होती हैं जिनको पोलाइटली मना कर देते हैं। और वो बड़े बड़े सेमिनार्स का भी उद्घाटन करते हैं। डॉक्टर खन्ना के रिलेटिव्स डॉक्टर खन्ना, उनकी वाइफ, उनके बच्चों से मिलकर बहुत खुश है। डॉक्टर खन्ना की जो वाइफ हैं वो उनके रिलेटिव्स के लिए गिफ्ट लेके आती हैं, razor, pop cassettes and one dollar necktie. तो रेज़र तो वो रिलेटिव्स उनके गांव वाले यूज़ कर लेंगे, बट वो पॉप कैसेट्स और नेकटाई का कैसे यूज़ करेंगे, क्योंकि उनके पास ना कोई प्लेयर है पॉप कैसेट्स को प्ले करने के लिए और ना कोई सूट है उनके पास जिस पे वो लोग टाई पहनेंगे। तो एक तरीके से ये यूज़लेस गिफ्ट है उनके लिए। कुछ गिफ्ट देना है, फॉर्मेलिटी करनी, तो उसके लिए वो लोग कुछ भी गिफ्ट ले लेते हैं। बट जो इंडियंस हैं, जो विलेजर्स वहाँ पे रह रहे हैं गांव में उनके डॉक्टर खन्ना के, उनके लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि भाई बाहर से कोई आया है, सामान लेके आया, फॉरेन लेबल लग गया, तो ये बहुत बड़ी चीज़ हो गई है। तो वो सारे ही सामान को बड़ी खुशी से ले लेते हैं, बहुत खुश बहुत खुश रहते हैं कि मिसेस खन्ना उनके लिए इतना सारा सामान लेके आई। अभी तक तो उनकी ट्रिप बहुत अच्छी चल रही है। ट्रिप का लास्ट स्टेज आ गया है। डॉक्टर खन्ना अपने होम टाउन के एक कॉलेज में लेक्चर देने के लिए जाते हैं। लेक्चर बहुत अच्छा हुआ और लेक्चर देख के बाहर आ रहे होते हैं कि उनको एक आदमी मिलता है। उन उस आदमी का नाम होता है राधे मोहन। फिर प्रिंसिपल उस आदमी को इंट्रोड्यूस करते हैं, बोलते हैं राधे मोहन है, कोर्ट के पेपर को बेचते हैं, कोर्ट के पेपर्स बेचते हैं। फिर राधे मोहन खुद को इंट्रोड्यूस करते हैं, बोलते हैं डॉक्टर खन्ना से मैं अस्तम फरोश हूँ। राधे मोहन बोलते हैं मैं तुम्हारे फादर का, मैं तुम्हारे लेट फादर का फ्रेंड हूँ और मुझे तुमको देख के बहुत खुशी हो रही है। और राधे मोहन ये भी बताते हैं कि पहले मैं अस्तम फरोश नहीं था क्योंकि पहले मेरे पास प्रॉपर्टी थी, पैसे थे, तो मुझे अस्तम फरोश बनने की, ये सब काम करने की ज़रूरत नहीं थी, मेरी खुद की एक लाइफस्टाइल थी। मिस्टर मोहन डॉक्टर खन्ना को ये भी बताते हैं कि वो राधे मोहन और डॉक्टर खन्ना के फादर साथ में स्कूल जाया करते थे, एक ही डेस्क पे बैठते थे, बहुत अच्छे फ्रेंड थे वो लोग। मिस्टर मोहन डॉक्टर खन्ना को ये भी बताते हैं मैं तो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ बट तुम्हारे फादर बहुत अच्छे थे पढ़ने में, वो मैट्रिक के एग्ज़ाम में थर्ड पोजीशन पे आए थे पूरे स्टेट में और पूरे गांव को उन पर बहुत ज़्यादा प्राउड था। फिर मिस्टर राधे मोहन डॉक्टर खन्ना से बोलते हैं तुम चाहो तो मैं तुम्हें गांव लेके जा सकता हूँ। उस पर डॉक्टर खन्ना बोलते हैं मैं बचपन में उस गांव में ही था, मुझे जाने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली क्या है, डॉक्टर खन्ना को राधे मोहन का जो बात करने का स्टाइल है ना, काफ़ी कुछ उनके फादर की तरह लग रहा है, तो बड़ा अनकंफर्टेबल हो रहा है। और इस टाइम जो उनकी लाइफ है डॉक्टर खन्ना की बहुत ही अच्छी है, अच्छी पोजीशन पे है, उनके पास बहुत पैसे हैं, तो वो अपनी पुरानी लाइफ को देखना नहीं चाहते कि जब वो गरीब थे, जब उनके पास पैसे नहीं थे, तो वो वो उन सब चीज़ों को अवॉइड करना चाहते हैं। डॉक्टर खन्ना को राधे मोहन बोलते हैं कि तुम्हारे फादर स्कूल में ही नहीं कॉलेज के ही बहुत ब्राइट स्टूडेंट थे, पर उनके पास पैसे नहीं थे, एजुकेशन के लिए उनको पूरी तरीके से स्कॉलरशिप पे ही डिपेंड होना पड़ता था। वो स्कूल कंप्लीट होने के बाद जॉब करना चाहते थे, बट उनकी मदर फोर्स करती हैं कि, कि तुम अब कॉलेज भी कंप्लीट करो, तो इसलिए वो कॉलेज भी कंप्लीट करते हैं और वो कॉलेज में भी बहुत ब्राइट स्टूडेंट होते हैं। और राधे मोहन डॉक्टर खन्ना को ये भी बताते हैं कि तुम्हारे फादर को तुम पे बहुत ज़्यादा गर्व था कि तुम इतने ज़्यादा पढ़े लिखे हो, इतनी ज़्यादा अच्छी पोजीशन पे जॉब कर रहे हो अमेरिका में। वो बहुत गर्व करते थे तुम पे और हर गांव में हर इंसान को तुम्हारे बारे में बोलते रहते थे कि मेरा बेटा ऐसा है, मेरा बेटा ऐसा है, मेरा बेटा इतनी अच्छी पोजीशन पे है। और वो हमेशा तुम्हारा आने का वेट करते रहते थे कि तुम उनसे मिलने आओ, टिकट भेज के तुम अपने पास खुद बुलाओगे, पर तुमने काफ़ी टाइम तक ऐसा कुछ किया नहीं। और तुमने फिर एक अमेरिकन लड़की से शादी कर ली, उसके कई महीने तक तो उन्होंने कुछ किसी से कोई बात नहीं की, वो म्यूट हो गए। बट थोड़े दिन बाद वो कुछ महीनों बाद वो खुद बोलने लगे कि मेरा बेटा ऐसा है, फिर से वापस तुम्हारे बारे में बढ़ाई चालू कर दी कि मेरा बेटा ऐसा, मेरा बेटा वैसा। उन्होंने तुमको माफ़ कर दिया और ज़्यादा दिन तुमसे गुस्सा नहीं रह पाए। राधे मोहन डॉक्टर खन्ना को ये बताते हैं कि उनको हमेशा से ही तुम्हारे टिकट भेजने का इंतज़ार रहता था कि तुम उनको टिकट भेज के अमेरिका बुलाओगे अपने पास, पर तुम कभी ऐसा करते ही नहीं थे। वो उनको तुमसे मिलने के लिए कितना इंतज़ार करते थे तुमसे मिलने के लिए, बट तुम उनसे मिलना ही नहीं चाहते थे, तुम्हारे पास कोई टाइम ही नहीं। कभी तुम बोल देते थे मैं इधर बिज़ी हूँ, कभी तुम बोल देते थे मैं उधर बिज़ी हूँ, तो पर काफ़ी टाइम तुमने ऐसे ही निकाल दिया।
फिर जब कई साल हो गए तुमने टिकट वगैरह नहीं भेजा अमेरिका जाने के लिए तो शर्मिंदगी महसूस करने लगे वो गाँव वालों के सामने आने में, बात करने में, क्योंकि उन्होंने तुम्हारे पास आने के लिए अलग से कपड़े लेके रखे, जूते लेके रखे, अपना सामान लाइक वो हमेशा पैक ही रखते थे कि तुम जब उनको शर्मिंदगी महसूस होने लगी तो उन्होंने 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 ज़्यादा लोगों से बात करना बंद कर दिया। वो धार्मिक कामों में ज़्यादा व्यस्त रहने लगे, मंदिर वगैरह जाने लगे। तो मैं उनको छेड़ता था कि कि तुम ऐसा क्यों करते हो? राधे मोहन डॉक्टर खन्ना से सब बता रहे कि तो वो गुस्सा हो जाते थे। फिर मैंने सोचा जो मन आ रहा है करने दो भाई इसको, जिस जिस चीज़ में शांति मिल रही मिलने दो। तो वो बीमार रहने लगे। राधे मोहन डॉक्टर खन्ना की एक और पुरानी बात बताते हैं कि जब वो स्कूल टाइम में थे डॉक्टर खन्ना के फादर, तो उनके पास पैसे नहीं थे और उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो शूज़ खरीद सकें। और जहाँ पे उनका स्कूल था उनको रेत पार करके जाना होता था। तो डॉक्टर खन्ना के फादर क्या करते थे, अपने पैरों में पत्तियाँ बाँध लेते थे और पत्तियाँ बाँध के रेत पार करते थे। उन्हें कुछ दस सालों तक करना पड़ा था अपनी एजुकेशन के लिए। और बताते हैं कि वो आखिरी टाइम में अपने जब वो बीमार थे तो वो वहीं रेत पे चले जाते अपने स्कूल की जगह पे और नंगे पाँव रेत पार करने की ज़िद पकड़ लेते हैं। उनके पीछे मैं जूते लेके भागता रहा, बट वो रुके नहीं, वो रेत पार करके ही माने। और घर आने पे उनको फीवर हो गया और दूसरे दिन उनकी डेथ हो गई। राधे मोहन डॉक्टर खन्ना से ये भी बोलते हैं कि तुम तो उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं आए थे। और ये सब सुन के डॉक्टर खन्ना को पता नहीं अचानक से क्या होता है, बहुत ज़्यादा गिल्टी फील करने लगते हैं, उनको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होने लगता है। फिर वो वापस अमेरिका आ जाते हैं और अमेरिका आने के बाद वो कोई भी रिसर्च नहीं कर पाते हैं। वो अपने साइकेट्रिस्ट से बताते हैं कि उनको लगता है उनके पैर जल रहे हैं, वो हमेशा अपने पैरों की तरफ देखते रहते हैं। Thanks for watching, see you next time, bye.